आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 36 convocation का जो आपके लिए ऑनलाइन फॉर्म है उसमें आपके लिए एक नई अपडेट इग्नू की तरफ से जारी की गई है। जो जानकारी दी गई है वो आज जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो वीडियो की अब सीधा शुरुआत करते हैं। इग्नू की वेबसाइट पिछले कुछ दिनों से चल नहीं रही है, जिसकी वजह से जो रिजल्ट का सेक्शन है या डाउनलोड का सेक्शन है वो सभी के सभी इस समय काम नहीं कर रहे हैं। आपको इग्नू का जो 36 convocation का ऑनलाइन फॉर्म है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और आप सीधा गूगल में जाकर अगर IGNOU 36 convocation डालेंगे तो वहाँ पर भी आपके लिए ये फॉर्म का लिंक जो है अवेलेबल हो जाएगा। तो वहाँ पर से आप सीधा यहाँ पर पहुँच सकते हैं। उसमें पहले उसमें आप देख सकते हैं ग्रीन पे जो लिखा हुआ है टुडे 20 मार्च 2023, यानी कि 20 मार्च 2023 जो है वो आखिरी तारीख है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाने की 36 convocation की। यानी कि एक बार फिर से आपको रिमाइंडर करवाया गया है, आपको बताया गया है कि आज 20 मार्च 2023 जो है वो आखिरी दिन है अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं 36 convocation के लिए डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट लेने के लिए। ऐसे सभी स्टूडेंट जिनका दिसंबर 2021 या फिर जून 2022 में कोर्स कंप्लीट हुआ है, सभी सब्जेक्ट उनके कंप्लीट हो चुके हैं जून 2022 तक, तो वो एलिजिबल हैं कि वो अपना जो convocation है 36 convocation उसके लिए रजिस्टर करें, उसकी फ़ीस पेमेंट करें और उनको डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट जो है वो दिया, दिया जाएगा। convocation आगे भी लिखा हुआ है इसमें, and the convocation has been scheduled for third April 2023, यानी कि convocation जो होने वाला है वो 3 अप्रैल 2023 को होने वाला है। इसके ऊपर एक नोटिस भी जारी किया गया था और अब इग्नू का जो फॉर्म है उसमें भी ये जानकारी आपके लिए अवेलेबल है कि 3 अप्रैल 2023 तक जो है वो आपका convocation जो है वो करवाया जाएगा। तो आप 36 convocation के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, अभी भी आपके पास मौका है। आज ही मैंने एक इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी कि अगर आपका जो लास्ट डेट है वो ख़त्म हो जाता है और तब तक आपका जो कोर्स है वो पूरा नहीं हुआ है, उसका कोई एक सब्जेक्ट है, असाइनमेंट चाहे प्रैक्टिकल, जिसका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है और लास्ट डेट 20 मार्च 2023 निकल जाती है, तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं। उसके बाद आप ऑफलाइन जाकर जो रीजनल सेंटर होगा वहाँ पर जाकर आपको फ़ीस पेमेंट करनी होगी। एक बार 3 अप्रैल 2023 जब ख़त्म हो जाएगा, convocation हो जाएगा, उसके बाद आप ऑफलाइन जाकर रीजनल सेंटर में भी डिमांड ड्राफ्ट के जरिए 36 convocation जो है उसके लिए अपनी फ़ीस पेमेंट कर पाएंगे। लेकिन जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका कोर्स अभी पूरा हो चुका है और वो रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल हैं, तो वो आज ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है कर दें। अगर आज 20 मार्च 2023 के बाद आपका कोर्स कंप्लीट होता है तो उसके बाद आपको ऑफलाइन जो है वो आ, अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो करवाना होगा रीजनल सेंटर जाकर।
वो इस 2036 convocation के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं जिनका जून 2022 या फिर दिसंबर 2021 में कोर्स कंप्लीट हुआ है। ऐसे स्टूडेंट जिनका दिसंबर 2022 में रिजल्ट आ रहा है उनको अगले साल का इंतज़ार करना होगा। दिसंबर 2022 के का एग्ज़ाम जिन्होंने भी दिया है और उसमें उनका रिजल्ट आया है और उसके बाद उनका कोर्स कंप्लीट हो रहा है तो उनको अगले साल तक का इंतज़ार करना होगा, क्योंकि उनको जो डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट मिलेगा वो 37th convocation में दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही।